कि अंधेरे में गल्थी की वज़ा से बच्चे हो जाते हैं नमस्कार नमस्कार थाइंक्डू थाइंक्डू आवो शुनाओं प्यारे का एक किस्टा मैं रोती बनाने जा रहा तू जल्दी से चटनी पिस्टा तो दो मिली के खाएंगे नहीं बिल्कुल भी सर्माएंगे आवो शुनाओं प्यारे का एक किस्टा मैं रोती बनाओं तू जल्दी से चटनी पिस्टा अभी जो मेरी अकलोती पत्नी है अरे हाँ भाई एक लोती पत्नी तो वो जब मारी थी पहले कभी तो मैं उससे बहुत प्यार करता था मैंने एक जिल उसको I love you बोल दिया उसने तहां देखो आज कल इंटरनेट का जमाना है तोसल मीडिया का जमाना है कुछ नए तरीके से परपोज करो इस्टाग्राम की स्टाइल में करो और सब की स्टाइल में करो तो मैंने का ठीक है मैं आपको जो है इस्टाग्राम की स्टाइल में परपोज कर देता हूँ तो मैंने उसको इस्टाग्राम की स्टाइल में परपोज कर दा बाकी को अनफेंद करो तुम निडर हो के टाइप करो आई लाब यू और मेरे ही आईडी पे सेंड करो तुम और इतना ही नहीं मैंने उसको बोला कि तुम चाहे की तरह मुझे को प्रेम करो अगर मैं पारले जी बिस्कुट की तरह उसमें डूपकर ना मर जाओं तो कहना तो अच्छा में पत्नियों को पाने के लिए हमेशा से ही प्रति दोन्दिता चलती आ रही है प्रतियुगता होती रही है जैसे कि त्रेता में सिरी राम चंदर जी ने सीता जी को पाने के लिए धनुष तोड़ा था क्या बात है और द्वापर में अर्जुन ने द्रोपती को पाने के लिए मचली के आंख पर मिशाना लगाया तो और कल्यूग में आपके पास अगर सरकारी नोकरी नहीं तो छोकरी नहीं तो तेरा राम जी करेंगे पेड़पार उदासी मने कहे को करेंगे मेरी अक्सार पत्नी से लडाई जगडा होता रहता है मेरी पत्नी बहुत जगडती है मैंने एक दिन उससे कहा है कि देखो यार हमारी तुम्हारी साधी को इतने साल हो गए है अब तुमुक्त से ऐसे क्यों लड़ती जगडती रहती हो इसका क्या मतलब है तो वो बोली कि तबियत खराब होने पर ना कोई दवा ना कोई ताबीज काम आता है और मैं जब आप से खुप जी भरके लड़ लेती हूं जब जाके कहीं मेरे तबियत को थोड़ा सा आराम आता है अच्छा मेरे साथ तो आज कल कुछ वो ऐसा दिवहार कर रही है किसी को दोस्त, किसी को लवर, किसी को अपना खास समझ रही है लेकिन भाईया, मैं इन में से कुछ भी नहीं हूँ मुझे तो सिर्फ टाइम पास समझ रही है अच्छा था भाईया, जब हमारी स्री मती जी से साधी से पहले हमारी सिटिंग चल रही थी और सिटिंग हो गई तो मैंने उनसे पूछा, कि क्या तुम कहीं घूमने चलोगी तो वो बोली हाँ, चलूँगी, चल पडूँगी, क्या दिक्कत है मैंने रहा कि जब उहाँ चलोगी, तो क्या-क्या खाएंगी आप तो वो मुझे से गिनाने लग गई तिकिया, चाउमीन, बर्गर, पीजा, रसमलाई, छेना, रसबुला, परफी, रसमलाई, ध्वेवर, ठोड़ा पाओ, तुल्कियेक, रबली, काजी, कतली, समोचा, कोल गफता, सोन, पापड़ी, ब्रेग, पकोड़ा, फ्रेंस फ्राइज, जोसा, तोला भतूरा, और पुल अच्छा, इतना सब बताने के बाद, भी वो बोली, जी देखो, जी, जादा कुछ नहीं खाना है, बस थोड़ा ही खाती हूँ, अच्छा, तो मैं जैसे तैसे करजा वर्जा लेकर, उसको खिलाया, पिलाया, और वापस में लोट रहा था, तो रास्ते में एक नजारा एक बुजुर्ग दादा जी थे, रास्ते से चले जा रहे थे, इतने में सामने से एक लड़की आ रहे थी, एक दादा जी की निगाह ना पड़ियो, उस लड़की से टकरा गए, दादा जी बोले, सोरी बेटा, सोरी, गलती हो गई, लड़की बोली, चल, हट बुढ़े, ग गलती से लग गया, अच्छा जैसे तैसे वो सोरी बोलके बुढ़ा चलने लग गया, इतने में उधर से एक लड़का आ रहा था, और संयोग से उस लड़की से वो भी टकरा गया, अब उस लड़के ने भी उसको बोला, सोरी में सोरी सोरी सोरी, लड़की बोली, it's okay, कोई बात नहीं, ऐसा हो जाता है, तो इतने में दादा जी पलट की देखे, बोले बेटा, क्या हमारी सोरी की स्पेलिंग गलत थी, तो एक बार स्कूल में, टीचर ने बच्चो को संटेंस लिखने के लिए दे दिया, और संटेंस ये था, कि अंधेरे में बच्चो से गलती हो जाती है, और टीचर बोले, बच्चो, देखो, इसको जो है, उल्टा करके लिखना है, अब ये बहुत ही बुद्धिवान बच्चा था उसमें, उसने उसको उल्टा करके लिख दिया, कि अंधेरे में गलती की वज़ा से बच्चे हो जाते हैं, तो अच्चा एक बार एक अदालत में, इसी मुद्धिय को लेकर दो वकीलों में पहस हो गई, और पहस इस तरह बढ़ गई कि वो लडाई जगड़े में तब्दिल हो गई, अब महोल को गरम होता देख, जजज सहाब ने कवाज में एक उखिल से कहा, कि देखो अगर आप लोग इस तरीके से लडाई जगड़ा करेंगे, तो आपको अदालत से बाहर कर दिया जाएगा, तू इतने में एक उखिल ने पलटके जजज सहाब की तरफ देखा, और बोला कौन साला कहता है, अब जजज सहाब और गुस्सेम हो गए, पूरे लाल पीले हो गए, जजज सहाब बोले, कि तूने मुझको साला बोला, अब ओकी सहाब में सुचग बात तो गरबर हो गई, बोला नहीं मिलाड, मैं तो ये पूछ रहा था, कि सर कौन साला कहता है, तो दोस्तों आप लोगों को हमारी वीडियो पैठी लगी, आप लोग वीडियो अच्छी लगी तो आप लोग हमारी वीडियो पर एक लाइक करें, और प्यारा सा कमेंट कर दें, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, नए वीडियो में एक धमाकेदार कमेड़ी के साथ तब तक के लिए जय हिन